भदोही में लगातार बढ़ रही फंदे से जूलने की घटनाएं एक और नया मामला भदोही के दुरगागंज स्थानाच्षेत्र के कुढवा गाउ में 15 वर्सी एक किसोर ने फंदे से लटक कर आत्मत्या कर ली किसोर नौवी का छात्र था बताया जा रहा है कि दोपहर में वह दुरगा पुजा पंदाल से लोटा था किसोर ने यह कदम क्यों उठाया इसकी जानकारी अब तक नहीं हो पाई है कुढवा गाउ निवासी मोतिलाल गौतम के चार पुत्र हैं इनका दूसरे नमबर का बेटा सरत दुरगा गंज के एक विद्याले में कक्षा नोवी में पढ़ता है इन दिनों गाउ में दुरगा पुजा की तयारी चल रही है जिसके लिए गाउं के ही युवक पंडाल तयार कर रहे हैं बताया जा रहा है कि गुरवार को सरत भी पंडाल के पास मुझूद था दोपहर करीब एक बजे वह पंडाल से घर लोटा जिसके बाद घर के टीन सेड़ वाले कमरे में मा की साड़ी से फंडा बना कर आत्मत्या कर ली परिजुनों की नजर पड़ी तो उनके पैरो तले जमीन खिसक गई उन्होंने ततकाल इसकी सूचना पुलिस को दी जानकारी होते ही प्रभारी निरिक्षक संतोसराय मौके पर पहुचे पताय की फॉरेंसिक टीम की मदद से मौके की जाच परताल की जा रही है सब को कबजे में लेकर पोश्ट माडम रिपोर्ट के लिए भेजा गया है रिपोर्ट आने के बाद ही आगे की कारवाई होगी किसोर ने यह कदम क्यों उठाया इसकी जानकारी अब तक नहीं हो पाई है वहीं लगातार नावाली को द्वारा फंदे से लटकने की घटनाओ पर अंकुस लगाने के लिए कहीं ना कहीं परिवार प्रसासनिक और सिक्षन संस्थानों की तरफ से काउंसलिंग अब आवश्यक हो गई है जनपत भदुही से सुरेश कुमार मिस्रा के साथ दीपक कुमार मिस्रा की रिपोर्ट आकास भूमी न्यूज राष्ट्रिय समाचार पत्रव वेब न्यूज चैनल निडर पत्रकारिता की एक अनुखी जलक मस्कार जैहिन वंदे मात्रम आप देख रहे हैं आकास भूमी न्यूज मैं हूँ दीपक मिस्रा